Fauji Bahu को पति से मिला धोखा।
पति परमेश्वर के सिवा मुझको ना परमेश्वर कुछ नहीं चाहिए। मैं सुहागन रहूं, मैं सुहागन रहूं, सात जन्मों तलक मुझे मेरा ही वर चाहिए। हे वट सावित्री माता, बस मुझ सुहागन की इतनी विनती है, मेरे सिंदूर की लाली हमेशा बनी रहे।
महुआ के मन में भरी सतीवता एकदम सच्ची थी, मगर क्या ईश्वर उसे इसकी विनती सुनेंगे? पूजा करके महुआ घर पर आती है, जहां उसकी सास कल्याणी और पति नरेश बैठे होते हैं। महुआ अपने पति के पैर छूती है।
अजय, आज मेरा वट सावित्री का व्रत है, मुझे आशीर्वाद दीजिए।
खुश रहो, खुश रहो। इतने में दरवाजे पर डाकिया चिट्ठी लेकर आता है। चिट्ठी चिट्ठी भाई साहब, आपकी चिट्ठी आई है। डाकिया को देखते ही दोनों का चेहरा पीला पड़ जाता है।
अगर ये चिट्ठी इसके हाथ लग गई तो गजब हो जाएगा। लाइए भैया, चिट्ठी मुझे दे दीजिए।
तभी एकदम से बीच में से आकर कल्याणी महुआ के हाथ से चिट्ठी छीन लेती है और झड़पते हुए बोलती है,
ला दे, छोड़िए चिट्ठी, जा जाकर काम कर।
बेचारी महुआ सहम कर रसोई में चली जाती है।
समझ नहीं आता आखिर माँ जी को और इनको चिट्ठी भेजता कौन है। प्रणाम जी, कैसे हैं आप? माँ जी कैसी हैं? आप दोनों की बड़ी याद आ रही है। माफ कीजिएगा, अभी बॉर्डर के हालात खराब है, इसलिए इस बार भी मैं घर नहीं आ पाऊंगी।
चिट्ठी पढ़कर दोनों माँ बेटे गहरी सांस भरते हुए बोलते हैं, हो हे भगवान, बाल बाल बच गए माँ, वरना अगर ये घर आ जाती तो इस घर वाले और बाहर वाले के चक्कर में मैं तो घुन की तरह पिस जाता।
अरे बाहर वाली कैसी, दोनों घर वाली ही तो है, दोनों से सुख भी तो हम ही कर रहे हैं। <laughs>
आखिर ये माजरा क्या है? दरअसल बॉर्डर से आई वो चिट्ठी नरेश की फौजी पत्नी की है, जो देश की सेवा के लिए पति, परिवार, घर द्वार से दूर बॉर्डर पर तैनात है। उस Fauji Bahu का मन हर दिन नरेश के साथ लिए सात फेरों के पल को याद करता है। नरेश की आंखों में आंसू भरे हैं। वो वसुधा से कहता है, वसुधा, मैं मैं तुमसे बहुत प्यार करता हूँ और और शादी भी करना चाहता हूँ। मैं जानता हूँ कि मैं तुम्हारे काबिल नहीं हूँ, क्योंकि तुम तुम एक फौजी हो और मैं और मैं एक छोटा मोटा गरीब मजदूर माँ का बेटा, इसलिए शायद तुम मुझे स्वीकारोगी नहीं, मगर मैं मैं तुमसे आखिरी सांस तक प्यार करूंगा। नरेश का इजहार कुछ यूं था कि मानो जैसे किसी सच्चे आशिक ने अपना दिल निकाल कर रख दिया हो। वसुधा ने कहा,
नरेश, मैं भी तुम्हें पसंद करती हूँ, मगर मेरे मन में मेरे देश की माटी पहले है। मैं फौजी बनकर देश की सेवा करना चाहती हूँ।
अरे ये तो मेरे लिए फक्र की बात है जो मेरी बीवी फौजी कहलाएगी। ये सुनकर वसुधा नरेश के गले लग जाती है। मेरी प्यारी फौजी बीवी, तुम करोगी उस देश की सेवा और मुझे मिलेगा मेवा। हाय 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 हाय। असल में प्यार के नाम पर नरेश ने वसुधा को छला था ताकि उससे शादी कर सके और दोनों माँ बेटे ऐश भरी जिंदगी जी सके। वसुधा ब्याह कर बहू बनकर ससुराल आ जाती है, जहां फौज की तरफ से उसे रहने को बड़ा बंगला मिलता है।
माँ जी, नरेश, आज से हम यहीं रहेंगे, ये हमारा घर है। इतना बड़ा घर, मैंने तो कभी सपने में भी नहीं सोचा था कि झोपड़ी से सीधे बंगले में आ जाऊंगी। आहा।
वसुधा ने अपनी शादी को पूरी ईमानदारी से निभाया और पत्नी होते हुए खुद को नरेश के हाथों सौंप दिया। शादी के दूसरे दिन ही उसे बॉर्डर से फोन आ जाता है।
नरेश, माँ जी मुझे जाना होगा, मेरे देश को मेरी जरूरत है। जा मेरी Fauji Bahu, तू जाकर अपना फर्ज निभा। हम माँ बेटे का क्या है, जैसे भी रूखा सूखा खाकर रह लेंगे। माँ जी, आपकी Fauji Bahu है, मैं पैसे भेजती रहूंगी।
ये बोलकर Fauji Bahu बॉर्डर लौट जाती है। यूं ही दिन बीतने लगते हैं। इसी बीच कल्याणी को गरीब बुधन मिलता है, जो अपनी बेटी के लिए लड़का ढूंढ रहा होता है, जिसके बाद कल्याणी के मन का लालच और बढ़ जाता है। माँ, तुम ये सोच भी कैसे सकती हो? अरे वसुधा फौजी है, उसे भनक भी लग गई ना तो जाने क्या होगा।
देख नरेश, लाखों का दहेज मिलेगा और वैसे भी तेरी Fauji Bahu तो देश की सेवा करती रहेगी, और जब वो घर आएगी तो हम महुआ को उसके मायके भेज देंगे।
ये सुनकर नरेश के मन में भी लालच आ जाता है। कल्याणी ने भोले भाले बुधन को Fauji Bahu का मिला वो घर दिखाकर उसे यकीन दिला दिया कि वो कितने पैसे वाले हैं। बुधन ने अपनी लंगड़ी बेटी महुआ की शादी उससे कर दी और विदाई के पल हाथ जोड़कर कहा, आप दोनों ने एक गरीब की बेटी को अपने घर की बहू बनाकर बहुत बड़ा उपकार किया है मुझ पर। ये रही दहेज की रकम। गरीब बुधन ने अपनी बेटी के कन्यादान के लिए घर, जमीन, खेती बाड़ी सब बेच दिया था। वहीं बेचारी Fauji Bahu अपनी सौतन से अनजान मन में अपने फौजी पति की छवि बसाए देश की सेवा करती रहती है। मगर क्या होगा जब वसुधा को सच का पता चलेगा। माँ देखो, चिट्ठी के साथ तुम्हारी Fauji Bahu ने मनी ऑर्डर भी भेजा है।
हमारे तो दोनों ही हाथों में लड्डू है। <laughs>
पर कल्याणी को कहां पता था कि सब ज्यादा दिन नहीं चलने वाला। उस सर्द भरी रात वसुधा नरेश की तस्वीर सीने से चिपकाए हुए तैनात थी। इतने में कर्नल वहां आ जाते हैं। फौजी वसुधा, अब बॉर्डर से खतरा टल चुका है, इसलिए सभी फौजियों को अगले एक महीने के लिए छुट्टी मिल गई है। आप अपने घर जा सकती हो। ये सुनकर उस Fauji Bahu की आंखें भर आती है।
Thank you sir, मैं कब से इस घड़ी की बाट जो रही थी। मैं आ रही हूँ नरेश।
मन में हजारों अरमान लिए वसुधा घर आ जाती है। उस पल रात के करीब चार बज रहे थे। वो अपने सुहाग रात के पलों को याद करती है और कमरे की तरफ बढ़ती है। तभी कमरे में आकर उसने देखा और अपनी सौतन को नरेश की बाहों में देखकर वो चिल्लाई।
नरेश,
आवाज पूरे घर में गूंज गई थी। अपनी फौजी पत्नी को सामने खड़ा देखकर नरेश का चेहरा पीला पड़ जाता है। महुआ भी नींद से जाग जाती है। वाह वसुधा! उसने टूटे मन से एक टक सिमटे बिस्तर का हाल और फिर अपनी सौतन की ओर देखा।
ये सब कुछ क्या है नरेश? कौन है ये जिसे तुमने इस कमरे में मेरी जगह दे रखी है? और तुम?
टूटे रिश्ते की झुंझलाहट और पति से मिली बेवफाई में वसुधा ने लाचार लंगड़ी बहू को खींचकर थप्पड़ मार दिया।
आखिर क्या मिला तुम्हें मुझसे मेरा पति छीनकर? बोलो, जो एक सुहागन की सौतन बन बैठी। ये कैसे हो सकता है? नरेश ने सारे समाज के आगे सात फेरे लेकर मुझे अपनी पत्नी बनाया है।
ये सुनकर बौखलाकर वसुधा ने नरेश का गिरेबान पकड़ लिया।
फरेबी, बेईमान, तुमने मेरी जिंदगी बर्बाद कर दी। तुम दोनों माँ बेटे ने मिलकर सात फेरे और शादी जैसे पवित्र रिश्ते का मजाक बनाया है। क्यों नरेश, आखिर मेरे प्यार में ऐसी कौन सी कमी रह गई थी जो तुमने मेरे साथ इतना बड़ा धोखा किया? बोलो, क्यों दिया मुझे धोखा, क्यों? <laughs>
इतने में कल्याणी वहां आ जाती है। उसके मन में अभी कोई पछतावा नहीं था।
छोड़ मेरे बेटे को, कोई धोखा नहीं दिया मेरे बेटे ने तुझे। अरे द्रौपदी ने भी पांच पति किए थे, फिर मेरे बेटे की तो दो ही पत्नी है।
वसुधा एक फौजी थी। उसने जुल्म सहना नहीं सीखा था, बल्कि आवाज उठाना सीखा था। उसने कल्याणी को एक जोरदार थप्पड़ मारा।
तूने अपनी सास पर हाथ उठाया? नहीं, ये थप्पड़ उस औरत ने मारा है जिसके पति की तुमने दूसरी शादी कराई है। ये थप्पड़ उस Fauji Bahu का है जिसे तुमने और तुम्हारे बेटे ने धोखा दिया है, धोखा। मैं तुम्हें सलाखों के पीछे पहुंचा कर रहूंगी।
तभी पछतावे में भरकर नरेश अपनी फौजी पत्नी के पैरों में गिर जाता है। वसुधा, मुझे माफ कर दो, मुझे मुझे बस एक मौका दे दो, मैं इस, मैं इस रिश्ते को निभाना चाहता हूं। ये सुनकर वसुधा ने एक टक महुआ की ओर देखा और कहा,
अब इस रिश्ते में निभाने को कुछ नहीं रह सका। नरेश, मुझे तुम्हारे जीवन से जाना होगा, क्योंकि महुआ की मांग में तुम्हारे नाम का सिंदूर भर चुका है। नहीं दीदी, नरेश पर पहला हक आपका है। आप उनकी पहली पत्नी हैं। आप दोनों के बीच मैं आई हूँ। क्या हम दोनों एक साथ नहीं रह सकती दीदी? महुआ, एक औरत अपना सब कुछ बांट सकती है, पर सुहाग और सिंदूर नहीं। नरेश तेरा है, मेरा क्या है? मेरा देश है ना मेरे लिए।
ये कहकर डबडबाई आंखों से वसुधा महुआ का हाथ नरेश के हाथ में देकर हमेशा के लिए अपना हक अपनी सौतन को देकर चली जाती है और अपनी सारी जिंदगी देश की सेवा में लगा देती है। मगर आज भी उस Fauji Bahu के मन में पति के दिए धोखे का बोझ है।